तो बच्चों, अब हम प्रश्न उत्तर की ओर बढ़ते हैं। Kya Suna? खाली जगह में आवाज़ें लिखो। भोंपू, सीटी, बस, रोता हुआ बच्चा। तो बच्चों, इन सब की आवाज़ें हमें यहाँ पे शब्द में लिखना है। भोंपू, उत्तर है पोंपो। सीटी, उत्तर है सश। बस, उत्तर है पीपी। रोता हुआ बच्चा ऊ ऊ ऊ। तो यह इन सब की आवाज़ें। तो बच्चों, आपको इस तरह से लिखना है। प्रश्न दूसरा, तुम्हें जो सवारी सबसे अच्छी लगती है उसका चित्र बनाओ। तो बच्चों, आपको जो सवारी अच्छी लगती है उसका चित्र आपको यहाँ पर बनाना है।
मैंने यहाँ पर बस निकाली है, तो आप कुछ भी अलग भी सवारी निकाल सकते हैं, जैसे कि rickshaw, auto rickshaw, car, motorcycle आदि आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। उत्तर आपके अनुसार हो सकता है। ओके बच्चों, अगला प्रश्न, एक पहिया दो पहिए, बोलो किसके कितने पहिए। तो बच्चों, आपको यहाँ पे किस सवारी के कितने पहिए होते हैं यहाँ पे आपको लिखना है। यहाँ पे सवारियों के नाम दिए हुए हैं।
पहिए का अर्थ है बच्चों व्हील्स या फिर चाक। हाँ, तो बच्चों, ठेले को कितने पहिए होते हैं? ठेला दो पहिए, तांगा दो पहिए, स्कूटर दो पहिए, बैलगाड़ी दो पहिए, साइकिल दो पहिए, पानी का जहाज, पानी के जहाज को पहिए नहीं होते हैं। ट्रक छह पहिए, बस छह पहिए, रिक्शा तीन पहिए, कार चार पहिए, ऑटो रिक्शा तीन पहिए, हवाई जहाज छह पहिए। तो बच्चों, ट्रक और हवाई जहाज को उसके अनुसार पहिए होते हैं। जैसे कि ट्रक अगर बड़ा हो तो उसे ज़्यादा पहिए होते हैं, हवाई जहाज़ भी ज़्यादा बड़ा हो तो उसे ज़्यादा पहिए हो सकते हैं।